So hello students, good evening. My name is Hina और मैं आप सब लोगों का स्वागत करती हूँ agriculture adda247 के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे। So I am very sorry for थोड़ा सा लेट हो गया आप लोगों की क्लास के लिए। ओके, थोड़ा सा टेक्निकल इशू था तो एक्चुअली कभी कभी थोड़ा सा लेट हो जाता है। ओके, सो बेटा कल हम लोगों ने जो भी अभी तक दो क्लासेस में पढ़ा है, कल तो आप लोग की क्लास हो नहीं पाई थी। सो कल से पहले जो हम लोगों ने पढ़ा था पैथोलॉजी में, वो I thought आप सब लोगों को क्लियर होगा, ठीक है। बेसिक plant pathology के बारे में हम लोगों ने पढ़ा था, ठीक है। फिर उसके बाद मैंने आप लोगों को थोड़ा सा डिजीज़ एंड डिसऑर्डर के बारे में थोड़ा सा ब्रीफिंग किया था, इंपॉर्टेंट जेनेरा के बारे में बताया था, ठीक है। इसके अलावा हम लोग प्लांट डिजीज़ के क्लासिफिकेशन के बारे में पढ़ चुके हैं, ठीक है। तो बेटा आज हम लोगों को पढ़ना है बेसिक, जैसे कि आप लोगों को यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा, ठीक है, बेसिक टर्मिनोलॉजी ऑफ पैथोलॉजी, ठीक है। Plant pathology, actually plant pathology लिखना था, शायद मैं भूल गई हूँ, चलो कोई बात नहीं, छोटी छोटी मिस्टेक्स तो होती रहती है। ओके, तो बेटा basic terminology of plant pathology, देखो बेटा बेसिक टर्मिनोलॉजी देखो हम क्यों पढ़ते हैं। तो बेसिक टर्मिनोलॉजी बेटा हम इसलिए पढ़ते हैं क्योंकि देखो जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था कि अंकित वर्मा, आरुषि गुड इवनिंग बेटा, गुड इवनिंग। देखो जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था कि plant pathology जो है बेटा ये एक साइंटिफिक स्टडी है, ठीक है। और साइंटिफिक स्टडी में हम क्या करते हैं, साइंटिफिक टर्मिनोलॉजी यूज करते हैं। तो जैसे जैसे हम लोग का syllabus बढ़ता जाएगा वैसे वैसे फिर धीरे धीरे हमें क्या करना पड़ेगा, टर्मिनोलॉजी यूज करेंगे, ठीक है। और जब तक हमें उन टर्मिनोलॉजी का मीनिंग नहीं पता होगा तो हम उसको आगे तो नहीं पढ़ सकते, है ना। तो इसलिए हम लोगों को पहले बेसिक टर्मिनोलॉजी के बारे में पढ़ना है। ओके, सो हम लोग स्टार्ट करते हैं बेसिक टर्मिनोलॉजी। सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे पैथोजन के बारे में, ठीक है बेटा। अब देखो पैथोजन क्या होता है, ये मैं आप लोगों को प्रीवियस क्लासेस में भी डिस्क्राइब भी कर चुकी हूँ, ठीक है। तो पैथोजन बेसिकली ऐसा ऑर्गेनिज्म होता है जो किसी भी डिजीज को कॉज करता है, जिसकी वजह से कोई भी डिजीज कॉज होती है, ठीक है। ये मैंने आप लोगों को कोच पोस्टुलेट में भी बताया था, है ना। हम लोग कोच पोस्टुलेट में भी पढ़ चुके हैं कि रॉबर्ट कोच ने क्या कहा था। उन्होंने कहा था कि किसी भी डिजीज को कॉज करने के लिए किसी लिविंग ऑर्गेनिज्म की ज़रूरत होती है, और वो लिविंग ऑर्गेनिज्म हमारा क्या है, पैथोजन है, ठीक है। अब पैथोजन हमें समझ में आ गया। ओके, नेक्स्ट आता है पैथोलॉजिकल। पैथोलॉजिकल का क्या मतलब होता है बेटा? तो पैथोलॉजिकल एक ऐसी कंडीशन होती है जो पैथोलॉजिकल ऐसी कंडीशन होती है जहां पर आपकी डिजीज होती है, ठीक है। So pathological is a condition of being disease. जब आपकी डिजीज हो जाती है तो ऐसी कंडीशन को हम क्या बोलते हैं, पैथोलॉजिकल बोलते हैं, ठीक है। इसके बाद आता है आपका पैथोजेनिक। तो पैथोजेनिक क्या होता है बेटा? तो पैथोजेनिक होता है बेसिकली जहां पर हमें किसी भी पैथोजन के कैरेक्टरिस्टिक किसी जगह पे दिखाई देते हैं तो हम उसको बोलते हैं having characteristic of pathogen. Pathogen के कैरेक्टरिस्टिक किसी चीज में अगर होते हैं तो हम उसे क्या बोलते हैं, पैथोजेनिक, ठीक है। अब देखो पैथोजेनाइसिटी क्या होता है? तो पैथोजेनाइसिटी होता है बेटा एक ऐसी एबिलिटी जो किसी भी पैथोजन के अंदर होती है किसी के अंदर भी डिजीज कॉज करने की, ठीक है। तो ऐसी एबिलिटी को हम क्या बोलते हैं, पैथोजेनाइसिटी बोलते हैं। आगे बात समझ में इतनी, ठीक है, कि किसी भी पैथोजन के अंदर ऐसी एबिलिटी कि वो अपने होस्ट को क्या करे, उसकी बॉडी को बिल्कुल बीमार कर दे, ठीक है। तो ऐसी एबिलिटी को हम क्या बोलते हैं, पैथोजेनाइसिटी बोलते हैं, ठीक है, कि डिजीज कॉज करने की एबिलिटी। अब इसके बाद आता है प्लांट इंजरी। तो प्लांट इंजरी तो हम लोग जानते हैं इंजरी क्या होता है। अब प्लांट इंजरी क्या होता है बेटा? तो किसी भी प्लांट के फंक्शन या फिर उसके फॉर्म में अगर किसी भी तरीके का कुछ भी उसमें गड़बड़ होती है तो हम उसको बोलते हैं प्लांट इंजरी, ठीक है। देखो किसी भी तरीके की गड़बड़ फॉर्म और फंक्शन में कैसे, देखो फॉर्म मतलब जो उसकी बॉडी है, बॉडी का जो स्ट्रक्चर है, ठीक है, जैसे उसका रूट हो गया, उसका शूट हो गया, ठीक है, उसकी लीफ हो गई, तो उनका जो शेप है, साइज है, उसमें अगर किसी भी टाइप का कोई चेंज होता है तो हम उस चेंज को क्या बोलते हैं, फॉर्म में कोई चेंज होना, ठीक है। तो उसको भी हम क्या बोलते हैं, प्लांट इंजरी बोलते हैं, ठीक है। या फिर उसके फंक्शन में अगर कोई चेंज होता है, जैसे उसका जाइलम और फ्लोएम से क्या होता है, देखो जाइलम से जनरली वाटर ट्रांसपोर्ट होता है, ठीक है, और फ्लोएम से क्या होता है, फूड ट्रांसपोर्ट होता है, है ना। तो देखो जैसे उसका बैक्टीरिया क्या करे या माइक्रो ऑर्गेनिज्म जाके क्या करे, पूरे के पूरे जाइलम के ऊपर एक लेयर बना दे, है ना, वहां पे अपनी कॉलोनी बना दे पूरी की पूरी, तब भी क्या होगा, देखो वाटर ऊपर जाएगा नहीं, तो सीधी सी बात है कि प्लांट क्या होगा, खत्म हो जाएगा, ठीक है। दूसरी कंडीशन क्या होती है कि अगर फ्लोएम को अगर वो ब्लॉक कर दे, तो फ्लोएम को ब्लॉक कर देगा तो क्या होगा, बीच से अगर एक पाइप है, ठीक है, फॉर एग्जांपल ले लो कि फ्लोएम जो है वो एक पाइप है और बीच से वहां पर बैक्टीरिया ने क्या किया, अपनी पूरी कॉलोनी बना दी, तो कॉलोनी बना दी तो क्या होगा, ब्लॉक हो जाएगा, फूड ट्रांसपोर्ट नहीं होगा, तो अगेन क्या होगा, उसका फंक्शन जो है वो खराब हो गया। तो इसी तरीके से बेटा जब फॉर्म या फंक्शन जो है किसी भी प्लांट का वो किसी माइक्रो ऑर्गेनिज्म के थ्रू या किसी भी रीजन से क्या होता है, अगर खराब होता है तो हम उसको बोलते हैं प्लांट इंजरी। ओके, Then next आता है आपका प्लांट इंजरी किस किस से होती है, तो कोई भी इंसेक्ट हो गया आपका, एनिमल हो गया, या कोई इन्वायरमेंटल कॉजेज हो गए, तो इनकी वजह से प्लांट इंजरी कॉज होती है। ओके, गुड इवनिंग बेटा, गुड इवनिंग नदीम। Then अब नेक्स्ट आता है हमारे पास causal organism and causal agent. अब देखो बेटा, यहाँ पर दो चीजें हैं। ओके, एक है आपका कॉजल एजेंट और एक है आपका कॉजल ऑर्गेनिज्म। ओके, अब देखो बेटा, कॉजल एजेंट का मतलब होता है यहाँ पर हमारे बायोटिक और एबायोटिक दोनों फैक्टर्स को हम इंक्लूड करते हैं, ठीक है। बायोटिक मीन्स लिविंग फैक्टर, ठीक है, और एबायोटिक मीन्स होता है नॉन लिविंग फैक्टर। ओके, तो देखो बेटा, बायोटिक फैक्टर जो आपके पैथोजेंस हो गए, ठीक है, और एबायोटिक फैक्टर हो गए जो आपके नॉन लिविंग हो गए, मीन्स इन्वायरमेंटल फैक्टर हो गए, ठीक है। इसके अलावा मीजोबायोटिक फैक्टर्स भी, ठीक है, तो इनको हम क्या बोलते हैं, कॉजल एजेंट बोलते हैं। ऐसे बायोटिक या फिर एबायोटिक फैक्टर्स या फिर मीजोबायोटिक फैक्टर्स जो आपके डिजीज कॉज करते हैं। ओके, then आता है आपका नेक्स्ट अ कॉजल ऑर्गेनिज्म। अब कॉजल ऑर्गेनिज्म क्या होता है, तो बेटा कॉजल ऑर्गेनिज्म होता है <coughs> आपका जो आपके पर्टिकुलर पैथोजन की बात कर रहा है, ठीक है, पर्टिकुलर पैथोजन की बात कर रहा है कि कॉजल ऑर्गेनिज्म बेसिकली आपका पर्टिकुलर कोई पैथोजन होता है जो आपका डिजीज को कॉज करता है। तो एजेंट और ऑर्गेनिज्म इन दोनों में आपका कंफ्यूज नहीं होना है। एजेंट का क्या मतलब होता है कि जो पर्टिकुलर, इसमें आपके बायोटिक भी आ गए, एबायोटिक भी आ गए और मीजोबायोटिक भी आ गए, ठीक है। लेकिन जो आपका कॉजल ऑर्गेनिज्म है, ऑर्गेनिज्म में पर्टिकुलरली वो पैथोजन की बात कर रहा है, मीन्स बायोटिक की बात कर रहा है। ओके, तो दोनों टर्म्स में आपको कंफ्यूज नहीं होना है। ओके, then इसके बाद आता है आपका, हाँ ये क्या कह रहा है देखो, when a pathogen is agent, pathogenic agent is virulent, तो तभी वो क्या करेगा, डिजीज कॉज करेगा। अब देखो मैंने आप लोगों को विरुलेंट का मीनिंग बताया था, मीन्स जो ऑर्गेनिज्म आपका टॉक्सिक होगा, ठीक है, जिसके अंदर पॉइजन होगा, जो डिजीज कॉज करने की कैपेसिटी बहुत स्ट्रांगली रखता है, उसको बोलते हैं विरुलेंट, ठीक है। तो अगर बेटा पैथोजन आपका विरुलेंट होगा तभी आपकी डिजीज कॉज होगी, अगर वो विरुलेंट नहीं होगा तो ये हो सकता है कि डिजीज बहुत लेट हो या फिर ना हो। ओके, हाँ बेटा, वायरस जो है आरुषि मीजोबायोटिक फैक्टर होता है, उसको भी हम कॉजल ऑर्गेनिज्म में कहते हैं। हाँ ये चीज़ मैं बता भी चुकी हूँ कि आपका biotic factor, abiotic factor, mesobiotic, मैंने बोल दिया ऑलरेडी, ये तीनों आपके इसमें आते हैं, ठीक है, जो आपके कॉजल ऑर्गेनिज्म है। ओके, अब देखो नेक्स्ट है पैरासाइट। अब देखो बेटा पैरासाइट एक्चुअली ये आपका पैरासिटोज से मिलके बनता है, ठीक है। तो पैरासाइट का क्या मतलब होता है? देखो बेटा पैरासाइट हमारे ऐसे ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो दूसरे की बॉडी पे फीड करते हैं, ठीक है, दूसरे की बॉडी से न्यूट्रिशन कॉन्टिन्यूअसली लेते हैं, ठीक है, उनको हम क्या बोलते हैं? पैरासाइट बोलते हैं, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट आता है हमारा ऑब्लिगेट पैरासाइट। अब देखो बेटा ऑब्लिगेट पैरासाइट क्या होता है? तो ऑब्लिगेट पैरासाइट जैसे मैंने आप लोगों को बताया था कि ऑब्लिगेट पैरासाइट जो होते हैं बेटा आपके, वो जनरली जैसे वायरसेस हो गए, ये विदाउट होस्ट नहीं रह सकते। जैसे मैंने आप लोगों को बताया था कि वायरस जो होता है उसको एक बॉडी चाहिए सर्वाइव करने के लिए, ठीक है, लिविंग बॉडी, ठीक है। जब कोई भी लिविंग बॉडी उसको मिल जाती है तो उसके अंदर वो क्या करता है, रिप्रोडक्शन करता है और धीरे धीरे क्या करता है, अपने नंबर्स को बढ़ाता है और इन्फेक्शन को भी फैलाता है, ठीक है। तो उसको हम क्या <coughs> बोलते हैं, वायरस बोलते हैं। और वायरस जो है बेटा उसको अपने होस्ट की रिक्वायरमेंट होती है, होस्ट की बॉडी से ही वो न्यूट्रिशन लेता है, होस्ट के बिना वो सर्वाइव नहीं कर सकता। तो वायरस को ही हम क्या बोलते हैं, ऑब्लिगेट पैरासाइट बोलते हैं, ठीक है। वायरस के लिए एक और टर्म हम यूज करते हैं, वो है आपका बायोट्रॉफ। अब देखो बायो मीन्स क्या होता है, तो बायो मीन्स होता है बेटा लिविंग एंड ट्रॉफ मीन्स होता है फीडर या फिर ईटर, ठीक है। तो लिविंग ऑर्गेनिज्म पे फीड करने वाला हमारा क्या होता है, आपका ऑब्लिगेट पैरासाइट होता है, ठीक है। ये टर्मिनोलॉजी हमें समझ में आ गई। तो ऑब्लिगेट पैरासाइट जो है बेटा ये टिपिकली हम वायरस के लिए यूज करते हैं, ओके। अब नेक्स्ट हम देख लेते हैं ऑटोट्रॉफ। ऑटोट्रॉफ्स क्या होते हैं बेटा? तो ऑटोट्रॉफ्स जो ये टर्म है ये हम प्लांट्स के लिए यूज करते हैं, ठीक है। तो ऑटोट्रॉफ्स, ऑटो मीन्स सेल्फ, ठीक है, एंड ट्रॉफ मीन्स फीडर। तो खुद से अपना खाना बनाने वाले, ठीक है, उनको हम क्या बोलते हैं, ऑटोट्रॉफ बोलते हैं। और अपना खाना कौन बनाते हैं, आपके प्लांट्स बनाते हैं, ठीक है, क्योंकि प्लांट्स में क्या होता है, आपका क्लोरोफिल प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो क्लोरोफिल प्रेजेंट होता है इसलिए वो क्या करते हैं, आपका फोटोसिंथेसिस करते हैं, और वो फोटोसिंथेसिस करते हैं इसी वजह से वो क्या होते हैं, आपके ऑटोट्रॉफ होते हैं। आ गई बात इतनी समझ में, ठीक है। नेक्स्ट आता है आपका फैकल्टेटिव पैरासाइट। अब देखो बेटा फैकल्टेटिव पैरासाइट क्या होता है, दुर्गम गुप्ता thank you बच्चे। अब देखो फैकल्टेटिव पैरासाइट क्या होता है, एक ऐसी एबिलिटी होती है बेटा ऐसे फैकल्टेटिव पैरासाइट्स में। देखो जैसे मैंने ऑब्लिगेट पैरासाइट में क्या बताया कि वो विदाउट होस्ट सर्वाइव नहीं कर सकते हैं, ठीक है, उनको होस्ट, लिविंग होस्ट की ज़रूरत है। यहाँ पर फैकल्टेटिव पैरासाइट जो है उसके जस्ट ऑपोजिट होते हैं। देखो ये आपके दोनों कंडीशन में सर्वाइव करते हैं, ठीक है। दोनों कंडीशन मीन्स अगर इनके पास होस्ट है तो उसकी बॉडी में जाकर के उसकी बॉडी से न्यूट्रिशन लेंगे। लेकिन अगर इनके पास होस्ट नहीं है तो उस कंडीशन में भी ये किसी डेड मैटर से अपना न्यूट्रिशन लेके सर्वाइव कर सकते हैं। तो ये बेसिकली दोनों कंडीशन में आपका सर्वाइव करते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं बेटा? फैकल्टेटिव पैरासाइट बोलते हैं, ठीक है। तो फैकल्टेटिव पैरासाइट क्या होता है आपका? पैरासाइट और सैप्रोफाइट, इसको हम दोनों बोलते हैं पैरासाइट या फिर सैप्रोफाइट, ठीक है। अब नेक्स्ट आता है हमारा सैप्रोफाइट। अब देखो बेटा, सैप्रोफाइट का मीनिंग क्या होता है? तो सैप्रो मीन्स होता है आपका रॉटन, मतलब सड़ा गला, बिल्कुल खराब हो गया। एंड फाइटॉन मीन्स क्या बताया था? प्लांट बताया था ना फर्स्ट क्लास में, ठीक है। तो प्लांट का बिल्कुल सड़ा गला पार्ट प्लांट का, या फिर बिल्कुल सड़ा गला हुआ प्लांट मीन्स डेड प्लांट, ठीक है। तो ऐसे बैक्टीरिया जो आपके डेड प्लांट पे सर्वाइव करते हैं उन्हें हम क्या बोलते हैं? सैप्रोफाइट बोलते हैं, ठीक है। अब इसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं हम इन्वायरमेंटल डिजीजेस। तो ये तो मैं आप लोगों को बहुत बार बता ही चुकी हूँ, है ना, हम लोग पिछली क्लासेस में भी पढ़ चुके हैं। तो इन्वायरमेंटल डिजीज क्या होता है बेटा? इन्वायरमेंटल डिजीज होता है कि जो भी आपके डिसऑर्डर के थ्रू, जैसे न्यूट्रिएंट की डेफिशिएंसी से, या फिर आपके इन्वायरमेंटल डिसबैलेंस की वजह से, जैसे आपका लैक ऑफ मॉइस्चर, ठीक है, सॉइल या सॉइल पीएच अगर कभी बढ़ जाए, ये न्यूट्रिएंट की टॉक्सिसिटी हो जाए, या फिर ड्रॉट आ जाए, तो ऐसी कंडीशन में जो डिजीजेस होती हैं उनको हम क्या बोलते हैं? इन्वायरमेंटल डिजीजेस होते बोलते हैं, ठीक है। या न्यूट्रिएंट की डेफिशिएंसी से होने वाली जितनी भी डिजीजेस हैं जनरली उनको हम क्या बोलते हैं? इन्वायरमेंटल डिजीजेस बोलते हैं। इतनी चीज हमें समझ में आ गई। अब हम आगे बढ़ते हैं। अब आता है हमारा होस्ट। तो होस्ट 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 हर क्लास में जनरली ये मैं आपको बताती हूँ, ठीक है। अब देखो बेटा, होस्ट जनरली आपके क्या होते हैं? तो होस्ट आपके ऐसे ऑर्गेनिज्म होते हैं जो जनरली जो आपके पैरासाइट्स होते हैं उनको अपनी बॉडी पे फीड अप करने के लिए अलाउ करते हैं, ठीक है। उनको हम क्या बोलते हैं? होस्ट बोलते हैं। तो an organism that is harbouring a parasite और pathogen from which it can obtain food, जिससे कोई भी पैथोजन अपना फूड ले सकता है उसको हम क्या बोलते हैं? होस्ट बोलते हैं। जनरली ऐसे ऑर्गेनिज्म जो शरण देते हैं किसको? परजीवियों को, मीन्स जो आपके पैरासाइट्स होते हैं, ताकि वो उसकी बॉडी से क्या ले सके? फूड ऑब्टेन कर सके, ठीक है। Then आता है आपका होस्ट रेंज। अब देखो होस्ट रेंज क्या होता है? तो it refers to various kinds of host plants that a given pathogen may parasitize. देखो ऐसे टाइप के प्लांट होते हैं जो किसी भी पैरासाइट को, ठीक है, या फिर किसी भी पैथोजन को पैरासाइटाइज करने के लिए अलाउ करते हैं, ठीक है, कि वो उनकी बॉडी में आने के बाद क्या करे, उनकी बॉडी से न्यूट्रिशन ले सके। ऐसे प्लांट्स को हम होस्ट रेंज बोलते हैं। ओके, Then आता है आपका टॉलरेंस। अब टॉलरेंस क्या होता है बेटा? हम बोलते हैं ना कि इसकी टॉलरेंस पावर बहुत ज़्यादा है, मतलब सहनशीलता, ठीक है। तो देखो बेटा टॉलरेंस पावर क्या होती है, तो टॉलरेंस पावर जनरली आपकी एक ऐसी एबिलिटी होती है प्लांट की जिससे प्लांट क्या करता है, कोई भी पैथोजन अगर उसके अंदर कॉलोनाइज कर दे, मीन्स अपने नंबर बढ़ा दे, अपनी कॉलोनीज बढ़ा दे, ठीक है, या फिर किसी भी इन्वायरमेंटल कंडीशन की वजह से, ठीक है, किसी भी ऐसी इन्वायरमेंटल स्ट्रेस कंडीशन में भी वो सरवाइव करता है, ठीक है, वो डाई नहीं करता, वो सरवाइव करता है। जैसे ड्रॉट आ गया तो ड्रॉट की कंडीशन में उसको वाटर नहीं मिलता, लेकिन वो विदाउट वाटर भी वो प्लांट जो है वो सरवाइव कर रहा है, तो ये क्या है, उसकी टॉलरेंस पावर है। आ गई बात समझ में? तो टॉलरेंस पावर क्या होती है बेटा, किसी भी प्लांट की ऐसी एबिलिटी जिसमें वो क्या करता है, किसी भी पैथोजन के अटैक करने के बाद भी वो सरवाइव करता है, या फिर किसी भी स्ट्रेस्ड कंडीशन में वो सरवाइव करता है, उसको हम क्या बोलते हैं, टॉलरेंस बोलते हैं। ओके, then आता है आपका सिम्बायोसिस। अब सिम्बायोसिस क्या होता है, तो सिम्बायोसिस मीन्स तेरा भी बेनिफिट मेरा भी बेनिफिट, किसी को भी नुकसान नहीं। ओके, देखो बेटा यहाँ पर क्या होता है, जैसा आप लोगों ने पढ़ा भी होगा, बचपन से हम लोग पढ़ते आ रहे हैं, एक चीज़ क्या है, नाइट्रोजन फिक्सिंग प्लांट्स है, ठीक है। तो नाइट्रोजन फिक्सिंग प्लांट्स क्या होते हैं बेटा, तो जो आपके नाइट्रोजन फिक्सिंग प्लांट्स होते हैं उनकी रूट्स में क्या होता है, नाइट्रोजन फिक्स होता है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है बेटा कि जो प्लांट है आपका उसकी रूट से सारे न्यूट्रिएंट्स निकलते हैं, ठीक है। उसकी रूट जो है वो प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट्स, इनको क्या करती है, सिक्रीट करती है, ठीक है। और इनके सिक्रेशन के साथ साथ जो बैक्टीरिया है उसको रहने के लिए भी जगह मिल जाती है प्लांट की रूट में, ठीक है। और इसके अलावा उसे फूड भी मिलता है प्लांट की रूट से, ओके। और उसके एवरेज में प्लांट को वो क्या देता है, तो वो क्या करता है, इन्वायरमेंटल नाइट्रोजन जो है उसको फिक्स करके प्लांट को प्रोवाइड करता है, ठीक है। तो इसको हम क्या बोलते हैं, सिम्बायोसिस, मतलब दोनों का बेनिफिट। दूसरा, यहाँ पर दोनों जो ऑर्गेनिज्म हैं अलग अलग कम्युनिटी को बिलोंग करते हैं। देखो प्लांट जो है वो अलग कम्युनिटी का है और बैक्टीरिया जो है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो है वो अलग कैटेगरी का है, है ना। तो देखो दोनों अलग अलग कैटेगरी के हैं, हाँ, mycorrhiza and lichen, very good. तो देखो बेटा यहाँ पर दोनों अलग अलग कैटेगरी के हैं लेकिन दोनों एक दूसरे को बेनिफिट कर रहे हैं, तो ये चीज आपकी क्या होती है, सिम्बायोसिस होती है। Okay, it is mutually beneficial association between two or more different kind of organism. देखो यहाँ पर लिखा हुआ भी है डिफरेंट काइंड ऑफ ऑर्गेनिज्म लिखा हुआ है ना, एक सेकेंड, डिफरेंट काइंड, यहाँ पर लिखा हुआ भी है देखो, डिफरेंट काइंड ऑफ ऑर्गेनिज्म, है ना। तो देखो प्लांट भी मैंने क्या बताया कि अलग कम्युनिटी को बिलोंग करता है और माइक्रो ऑर्गेनिज्म भी क्या करता है, अलग कम्युनिटी को बिलोंग करता है। तो दोनों के दोनों अलग कम्युनिटी के हैं, लेकिन एक दूसरे को फायदा पहुंचा रहे हैं, है ना, दोनों एक दूसरे को बेनिफिट कर रहे हैं। तो ये क्या होता है, ये प्रोसेस आपका सिम्बायोसिस, ठीक है। अब सबको याद रहेगा सिम्बायोसिस क्या है। ओके, अब हम लोग आगे चलते हैं, sign and symptom and syndrome. अब देखो बेटा, ये तीनों चीजें जो हैं ये एक दूसरे से रिलेटेड है। ओके, कैसे, अब हम देखते हैं। साइन, साइन क्या होता है, देखो जब आपकी बॉडी में कोई भी चीज़, जैसे रिंग वॉर्म इन्फेक्शन होता है, है ना, जैसे रिंग वॉर्म इन्फेक्शन होता है तो हम डॉक्टर देख के, जैसे ही आप डॉक्टर के पास दिखाते हो ना तो डॉक्टर देखते ही समझ जाता है, गोल गोल सा बिल्कुल स्ट्रक्चर होगा तो डॉक्टर देखते ही बोल देता है कि ये तो आपको रिंग वॉर्म इन्फेक्शन हुआ है। तो वो क्या है, साइन है, ठीक है। जब भी आपको फिजिकली कोई भी चीज़ दिखाई दे रही है, या जैसे फंगस है, ठीक है, फंगस की जो ग्रोथ है वो वाइट कलर की कॉटन की जैसी ग्रोथ होती है, है ना, तो वो क्या होता है, साइन होता है। वो हमें साफ दिखाई देता है कि यार ये तो फंगल ग्रोथ है, है ना। या फिर हमें कहीं पर ग्रोथ दिखाई देती है, छोटी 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 कॉलोनीज दिखाई देती हैं, तो हम उनको बोलते हैं यार ये तो बैक्टीरिया का इन्फेक्शन है। तो वो क्या होता है, आपका साइन होता है। आगे बात समझ में? फिजिकली जब हम किसी भी चीज़ को देख सकते हैं तो उसको बोलते हैं हम, क्या बोलते हैं उसको, साइन बोलते हैं, ठीक है। जैसे कई बार आप लोगों ने देखा होगा प्लांट में क्राउन गॉल इन्फेक्शन हो जाता है, ठीक है। उसमें क्या होता है, जैसे प्लांट ऐसा है बिल्कुल, तो जैसे नॉर्मल प्लांट ऐसा है तो इसका साइज यहाँ से इस तरीके से बढ़ जाता है, यहाँ पर सेल डिवीजन होता है, सेल डिवाइड कर करके क्या होता है, इस तरीके से इसका साइज हो जाता है। तो ये तो आपको दिखाई दे रहा है ना, दिखाई दे रहा है, तो ये क्या हो गया, साइन हो गया। आगे बात समझ में, ठीक है। तो एक मिनट, तो बेसिकली बेटा आपका साइन क्या होता है, तो sign a physical evidence of damage, किसी भी डैमेज का कोई फिजिकल एविडेंस, ठीक है। और वो डैमेज कौन कॉज करता है, कोई भी बायोटिक या फिर एबायोटिक एजेंट या कोई भी पैथोजन, चाहे वो पेस्ट हो, चाहे वो इंसेक्ट हो, चाहे कुछ भी हो, ठीक है। तो ये जनरली आपका कोई बायोटिक या एबायोटिक एजेंट जो है वो कॉज करते हैं कोई भी डैमेज, ठीक है। तो उस और वो फिजिकल एविडेंस उसका होता है उस डैमेज का, तो जनरली उसको हम क्या बोलते हैं, साइन बोलते हैं। आगे बात समझ में? अब देखो सिम्टम क्या होता है, तो जब आप डॉक्टर के पास जाते हो ना, तो आप जैसे फीवर हो गया तो फीवर का बॉडी में एज सच तो कुछ दिखाई नहीं देता ना, तो डॉक्टर आपसे क्या पूछता है कि आपको क्या हो रहा है, तब आप बताते हो ना मुझे बस एक बॉडी का टेम्परेचर ही ज़्यादा होता है फीवर में, तो आप बताते हो कि मुझे बिल्कुल रेस्टलेसनेस हो रही है या मुझे कोल्ड हो रहा है, हेडेक हो रहा है, ये चीज़ आप बताते हो ना, तो वो क्या है, सिम्टम, ठीक है। ऐसे ही जैसे कोई प्लांट है तो उस प्लांट में क्या हो रहा है, धीरे धीरे प्लांट जो है वो धीरे धीरे आपका ये वीक होने लगता है, तो वो क्या कर रहा है, धीरे धीरे किसी सिम्टम को विजुअलाइज कर रहा है। आगे बात समझ में, किसी चीज़ के अगेंस्ट अपना रिस्पॉन्स दिखा रहा है। जैसे ड्रॉट आ गया, अब प्लांट जो है धीरे धीरे वीक होने लग गया, तो ड्रॉट के अगेंस्ट वो क्या कर रहा है, एक रिस्पॉन्स जो दिखा रहा है, वीक हो रहा है धीरे धीरे, उसको हम क्या बोलते हैं बेटा, तो उसको हम बोलते हैं सिम्टम। आगे बात समझ में, ठीक है। तो साइन और सिम्टम में डिफरेंस हमें पता चल गया। साइन क्या होता है, फिजिकली दिखाई देता है, ठीक है, लेकिन सिम्टम जो होता है एक रिस्पॉन्स होता है जो शो करता है, ठीक है। अब देखो इसके बाद आता है आपका सिंड्रोम। अब सिंड्रोम क्या होता है बेटा, तो होस्ट की बॉडी में जितने भी इफेक्ट्स टोटल इफेक्ट्स दिखाई देते हैं उनको हम बोलते हैं syndrome. Okay, totality of effects demonstrated in host by one disease. कोई भी एक डिजीज जब बहुत सारे इफेक्ट्स को दिखाती है किसी भी होस्ट के अंदर, तो उसको हम क्या बोलते हैं, सिंड्रोम बोलते हैं। ओके, अब नेक्स्ट देख लेते हैं हम डायग्नोस्टिक। तो डायग्नोस्टिक क्या होता है बेटा, देखो, it is a determination of nature and और कॉज ऑफ डिजीज और डिसऑर्डर्ड कंडीशन। बेसिकली जब हम किसी भी डिजीज के नेचर को डायग्नोस करते हैं, ठीक है, तो उसको बोलते हैं हम डायग्नोस्टिक्स। ओके, ठीक है, जब भी हम किसी भी डिजीज के नेचर को पता करते हैं तो उसको हम क्या बोलते हैं, डायग्नोस्टिक्स, ठीक है। <coughs> इन्वायरमेंटल डिजीज, तो इन्वायरमेंटल कंडीशन में डिसबैलेंसिंग की वजह से जो भी आपकी डिजीजेस कॉज होती हैं वो होती है इन्वायरमेंटल डिजीज। अब हाँ, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़, ये मैं आप लोगों को डिजीज ट्रायंगल बताया था और ये है डिजीज क्वाड्रेंकल। आप लोग बोलोगे मैम ने तो परसों डिजीज ट्रायंगल बताया था, अब ये डिजीज क्वाड्रेंकल क्या है? तो डिजीज क्वाड्रेंकल में कुछ भी नहीं है बेटा, इसमें आपके चार, देखो क्वाड्रेंट लिखा है ना, क्वाड्रेंकल, तो क्वाड मतलब क्या होता है 4, और ट्रायंगल मीन्स क्या होता है 3, ठीक है। तो परसों मैंने आपको 3 फैक्टर्स बताए थे जो डिजीज कॉज करने के लिए आपके रिस्पॉन्सिबल होते हैं, ठीक है। क्या क्या फैक्टर्स मैंने आप लोगों को बताए थे? होस्ट, पैथोजन और इन्वायरमेंटल कंडीशन, ठीक है। अब यहाँ पर एक फैक्टर और एडअप होता है बेटा, वो होता है एडिक्वेट टाइम। तीनों फैक्टर सिमिलर हैं, ठीक है, लेकिन डिजीज क्वाड्रेंकल क्या बोलता है बेटा कि किसी भी डिजीज को कॉज करने के लिए 4 फैक्टर भी जरूरी होते हैं। कई बार कौन कौन से फैक्टर होते हैं? Susceptible host, virulent pathogen, favourable environment and adequate time, ठीक है। तो यहाँ पर बच्चे बहुत कंफ्यूज करते हैं बेटा और इस क्वेश्चन को गलत करते हैं डिजीज ट्रायंगल और क्वाड्रेंकल में, ठीक है। बच्चे डिजीज ट्रायंगल क्वाड्रेंकल की जगह उसको कई बार ट्रायंगल की जगह 3 फैक्टर्स लिख देते हैं। वो पूछता है एग्जाम में कि डिजीज क्वाड्रेंगल में कितने फैक्टर रिस्पॉन्सिबल होते हैं और बच्चे उसे जल्दी जल्दी में 3 कर देते हैं। तो आपको 3 ऑप्शन में नहीं करना, आपको करना उसमें 4 ऑप्शन में। ओके, क्योंकि यहाँ पर आपका एडिक्वेट टाइम फैक्टर भी एडअप होता है। ओके, चलो अब हम आगे बढ़ते हैं। हो गया से then आता है आपका लाइफ साइकिल। ओके, अब देखो बेटा लाइफ साइकिल क्या होता है, तो लाइफ साइकिल बेसिकली आपका किसी भी ऑर्गेनिज्म की पूरी लाइफ में जो भी इवेंट्स आते हैं, ठीक है, उसका बाय बर्थ और उसके बाद धीरे धीरे उसकी लाइफ में जितने भी इवेंट्स आते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, उन इवेंट्स को धीरे धीरे जो इवेंट्स आते रहते हैं उनको हम बोलते हैं लाइफ साइकिल। ओके, अब देखो बेटा यहाँ पर क्या होता है, जैसे हो गया, यहाँ पर जनरली क्या होता है, जैसे आपका कई बार ये बर्थ होता है, बर्थ के बाद फिर धीरे धीरे उसकी ग्रोथ होती है, डेवलपमेंट होता है, फिर उसके बाद रिप्रोडक्शन स्टेज आता है, फिर उसके बाद सेनेसेंस स्टेज आता है, फिर डेथ स्टेज आता है। तो ये सारे इवेंट्स जो होते हैं इनको हम क्या बोलते हैं, कंप्लीट लाइफ साइकिल बोलते हैं। ठीक है, अब देखो इसके बाद आता है प्रोपेग्यूल। प्रोपेग्यूल क्या होता है, तो प्रोपेग्यूल बेटा किसी भी पैथोजन की बॉडी का एक सिंगल पार्ट, ओके, उसको हम क्या बोलते हैं, प्रोपेग्यूल बोलते हैं। ठीक है, सिंगल पार्ट जो पूरे एक पैथोजन को बना सकता है। अब देखो ऐसा कौन सा पार्ट होता है, तो ऐसा पार्ट होता है आपका स्पोर। देखो कोई भी फंगस किससे बनता है, स्पोर से बनता है, तो स्पोर क्या हो गया, फंगस का प्रोपेग्यूल हो गया। ठीक है, तो कोई भी ऐसा पार्ट जिससे आपका पूरा एक पैथोजन जो है वो जनरेट हो सकता है उसको हम क्या बोलते हैं, प्रोपेग्यूल बोलते हैं। तो ये दोनों टर्म्स हमें क्लियर हो गए। लाइफ साइकिल क्या हो गया, इवेंट्स होते हैं जो लाइफ में होते रहते हैं, ठीक है, और प्रोपेग्यूल क्या हो गया, एक ऐसा छोटा सा कोई भी फ्रेगमेंट या कोई भी ऐसा स्ट्रक्चर जो पूरे के पूरे पैथोजन को बना सकता है उसको हम क्या बोलते हैं, प्रोपेग्यूल बोलते हैं। ओके, अब हम नेक्स्ट देख लेते हैं प्राइमरी इनोक्यूलम, सेकेंडरी इनोक्यूलम। देखो बेटा प्राइमरी इनोक्यूलम क्या होता है, तो देखो पैथोजन जो है वो स्टार्टिंग में इनएक्टिव स्टेज में होता है, ठीक है, जैसे ही क्रॉप सीजन आया एक्टिवेट हुआ, ठीक है, और एक्टिवेट होने के बाद वो क्या करता है, इन्फेक्शन स्टार्ट कर देता है। बस वो इन्फेक्शन सिर्फ स्टार्ट ही करता है, ठीक है, अपने नंबर्स को बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ाता है, सिर्फ इन्फेक्शन को स्टार्ट करता है और उसके बाद सॉइल में ही वो प्रेजेंट होता है, उसको हम बोलते हैं प्राइमरी इनोक्यूलम।
प्राइमरी इनोक्यूलम इन्फेक्शन के बाद जो धीरे धीरे वो अपने नंबर्स को बढ़ाता है उसको हम बोलते हैं सेकेंडरी इनोक्यूलम। आगे बात समझ में? क्रॉप ग्रोइंग सीजन में जो इन्फेक्शन होता है आपका धीरे धीरे स्प्रेड होता है, उसको हम सेकेंडरी इनोक्यूलम बोलते हैं, ठीक है। लेकिन इनिशिएशन जो है इन्फेक्शन का वो कौन स्टार्ट करता है? प्राइमरी इनोक्यूलम स्टार्ट करता है। ट्रांसमिशन क्या होता है? तो परसों वाली क्लास में मैंने आप लोगों को बताया भी था ट्रांसमिशन क्या होता है। ट्रांसमिशन मतलब फैलना, एक जगह से दूसरी जगह जाना। अब देखो बेटा, ट्रांसमिशन जनरली एक्टिव ट्रांसफर होता है, ठीक है, active transfer by means of grafting, ठीक है। जैसे ग्राफ्टिंग आप लोग सब लोग जानते ही होंगे, ग्राफ्टिंग क्या होता है। हमने क्या किया, एक प्लांट का एक पार्ट ले लिया, दूसरे प्लांट का दूसरा पार्ट ले लिया, और उन दोनों को हम क्या करते हैं, टेप या किसी की भी हेल्प से बांध करके उन्हें एक प्लांट बना देते हैं, और फिर उसके बाद उसमें क्या करते हैं, ग्रोथ करवाते हैं। यही होता है ना ग्राफ्टिंग। अब फॉर एग्जाम्पल जो दोनों पार्ट आपने ऐड करे उसमें से अगर एक प्लांट एक पार्ट में पैथोजन है तो वो दूसरे पार्ट में भी क्या होगा, फिर ट्रांसफर होगा, ठीक है। तो ये होता है आपका active transfer by means of grafting. Grafting के थ्रू अब जो प्लांट बनेगा नया उसमें तो पूरा का पूरा पैथोजन स्प्रेड हो जाएगा, है ना। तो वही बता रहा है active transfer by means of grafting, इसको क्या बोलते हैं हम, ट्रांसमिशन बोलते हैं, ठीक है। इसके अलावा ये आपके एनिमल्स के थ्रू भी स्प्रेड होता है, इंसेक्ट्स के थ्रू भी स्प्रेड होता है, ठीक है। तो इसको हम क्या बोलते हैं, ट्रांसमिशन बोलते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट आता है आपका एपिडेमिक रेट। एपिडेमिक रेट क्या होता है बेटा? तो किसी भी प्लांट पॉपुलेशन में इंक्रीज या डिक्रीज जो एक टाइमिंग होता है डिजीज का, किसी टाइम पे बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, किसी टाइम पे धीरे धीरे कम होने लगती है, तो उसको हम बोलते हैं एपिडेमिक रेट। ओके, then आता है टैक्सोनॉमिक क्लासिफिकेशन। टैक्सोनॉमिक क्लासिफिकेशन क्या होता है बेटा? तो प्लांट को या एनिमल्स को उनको उनकी एक सिस्टमिक ऑर्डर में बांटना, ठीक है, उसको हम क्या बोलते हैं आपका टैक्सोनॉमिक क्लासिफिकेशन बोलते हैं, ठीक है। जैसे पहले किंगडम में, फिर फाइलम में, फिर क्लास, ऑर्डर, इस तरीके से जीनस, स्पीशीज में हम उसको रखते हैं ना, एक हायरार्की में रखते हैं ना, तो ये एक सिस्टम में रखते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं, टैक्सोनॉमिक क्लासिफिकेशन, ठीक है। Then आता है आपका हिस्ट्री ऑफ plant pathology, ठीक है। टर्मिनोलॉजी हमारी कंप्लीट हो गई, मोस्ट जो इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजीज थी वो मैं आप लोगों को बता दी है, ठीक है। ये आप लोगों को ध्यान में रखनी है बेटा, इसको पढ़ते रहना आप लोग, ठीक है। अब हम लोग थोड़ा सा हिस्ट्री के बारे में पढ़ लेंगे। तो हिस्ट्री में क्या है बेटा, 1675 में एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक, इनका नाम तो आप लोग जानते ही होंगे, Antony von Leeuwenhoek. Antony von Leeuwenhoek कौन थे? इनको फादर ऑफ एंशिएंट माइक्रोबायोलॉजी भी बोला जाता है, ठीक है। क्या बोला जाता है? फादर ऑफ एंशिएंट माइक्रोबायोलॉजी भी बोला जाता है, ठीक है। तो इन्होंने सबसे पहले माइक्रोस्कोप को क्या किया था, डेवलप किया था। आगे बात समझ में? हाँ, आप लोग को एक असाइनमेंट बेटा, मैंने YLNA पूछा था किसी से कि YLNA कौन सी यूनिवर्सिटी को बिलोंग करते हैं, किसी ने मुझे एक नदीम का शायद आंसर आया था, पर वो आंसर भी सही नहीं था।
तो बच्चों आप लोग मुझे बताओगे YL नेने कौन सी यूनिवर्सिटी को बिलोंग करते हैं? ओके, अब देखो बेटा, ये जो आपके एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक हैं, ये आपके फादर ऑफ माइक्रोबायोलॉजी हैं। आप लोग का असाइनमेंट है, आप लोग बताओगे फादर ऑफ वायरोलॉजी कौन है, फादर ऑफ वायरोलॉजी कौन है, ये आप लोग मुझे कल की क्लास में बताओगे। ओके, और मुझे सबके कमेंट चाहिए जितने भी बच्चे यहाँ पर हैं। ओके, हाँ सूर्यकांत हाय बच्चे, हेलो हेलो, ठीक है। अब देखो बेटा, इसके बाद 1729 में PA Mitchell, इनको भी याद रखना, PA Mitchell, इन्होंने बताया था कि जो फंजाइज जो हैं आपके वो स्पोर्स से बनते हैं। ओके, किसने बताया था? PA Mitchell ने, इसलिए इनको क्या बोलते हैं? Father of microbiology, most important mycology, sorry father of mycology, ठीक है, क्योंकि इन्होंने किसके बारे में बताया था? फंगस के बारे में बताया था। भाई दुर्गम ने आंसर कर दिया है, वेरी गुड। आरुषि खन्ना ने भी आंसर कर दिया, वेरी गुड बेटा। GB Pant university, very good. और जीबी पंत यूनिवर्सिटी जो है ये पूरे एशिया की सबसे पहली एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है। ओके, ठीक है, ऐसे ही सारे बच्चे कमेंट किया करो भाई, अच्छा लगता है फिर कि हाँ हम पढ़ा रहे हैं क्लास में तो आप लोग भी रिस्पॉन्ड कर रहे हो, वेरी गुड, ठीक है। तो देखो बेटा, PA Mitchell जो है इन्हें फादर ऑफ माइकोलॉजी भी बोला जाता है। ओके, ये 1729 में इन्होंने क्या प्रपोज किया था कि फंजाई जो है वो कहाँ से आते हैं आपके? स्पोर्ट्स से आते हैं। ओके, then 1755 में टिलेट ने बताया था कि जो आपकी बंट होती है, बंट डिजीज किस में होती है? वीट में होती है। देखो ध्यान रखना, अभी मैं आगे इसको बताऊंगी ये कंफ्यूजिंग पॉइंट क्यों है। देखो बंट जो डिजीज है बेटा ये वीट में होती है, इन्होंने सिर्फ ये डिस्कवर किया था, आगे बात समझ में, ठीक है। उसके बाद आईबी प्रोवेस ने क्या बताया था कि बंट जो डिजीज है आपकी वीट में होती है, ये क्या है? एक फंगस है, ठीक है। टिलेट ने बस डिस्कवर किया है कि जो बंट है वो वीट में होती है, लेकिन बंट जो है वो फंगस की वजह से होती है। ये किसने बताया था? आईबी प्रीवोस्ट ने बताया था। आगे बात समझ में, ठीक है, ओके। इसके बाद EM 1821 में आपके EM fries आए थे, इनको लीनियस ऑफ माइकोलॉजी बोला जाता है। Most important exam point of view से लीनियस ऑफ माइकोलॉजी बोला जाता है। किसको बोला जाता है? EM fries को बोला जाता है। ध्यान रखना बेटा, EM fries को लीनियस ऑफ माइकोलॉजी बोला जाता है। एग्जाम में पूछा जाता है ये, जितने भी मैंने फादर बताए हैं इनको याद रखना, ये एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है, ओके। हाँ बेटा, CGL में भी कई बार ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपके, फादर ऑफ माइक्रोबायोलॉजी कौन है, फादर ऑफ वायरोलॉजी कौन है, ठीक है, माइकोलॉजी कौन है, ये ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है, ओके। 1821 में जो रॉबर्टसन है बेटा, इन्होंने क्या किया था, पीच मिड्यू, ठीक है, पीच मिड्यू जो डिजीज है आपकी उसके अगेंस्ट सल्फर सल्फर को इफेक्टिव बताया था, ठीक है, कि पीच मिल्ड्यू आपके जिस भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म की वजह से होती है वो इफेक्टिव है आपका किसके लिए, सल्फर के लिए। और ये किसने बताया था, रॉबर्टसन ने बताया था, ठीक है। नेक्स्ट 1845 में आपका आयरिश पोटैटो फेमाइन आया था और वो फेमाइन बेटा फाइटोफथोरा की वजह से आया था, ठीक है, फाइटोफथोरा इन्फेस्टांस की वजह से आयरिश पोटैटो फेमाइन आया था 1845 में। ओके, इसके बाद 1858 में जेजी कोहेन ने एक टेक्स्ट बुक लिखी थी, ठीक है, एक टेक्स्ट बुक उन्होंने लिखी थी plant pathology, the disease of cultivated crops and causes and their control, ये बुक लिखी थी और ये बुक पूछी भी जाती है एग्जाम में। ओके, तो ये बुक किसने लिखी थी, जेजी कोहेन ने लिखी थी 1858 में, ये चीज याद रखोगे आप लोग, ठीक है। Then आता है आपका 1882 में रॉबर्ट हार्टिंग, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट, ये आपके फादर ऑफ फॉरेस्ट पैथोलॉजी भी बोले जाते हैं बेटा, इसको याद रखना। ये सारे क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे गए हैं, जितना भी मैंने आपको हिस्ट्री में ये बताए हैं सारे बहुत इंपॉर्टेंट है और सारे आप लोगों को लर्न करने हैं। आगे बात समझ में, ठीक है। तो इनको फादर ऑफ फॉरेस्ट पैथोलॉजी भी बोला है। देखो याद रखना, plant pathology नहीं, फॉरेस्ट पैथोलॉजी। कौन है, Robert Hartig. Okay, then PM Mallard. PM Mallard ने क्या किया था, इन्होंने बेटा एक्सीडेंटली बॉर्डेक्स मिक्सचर जो था उसको इन्होंने एक्सीडेंटली डिस्कवर किया था, किसके लिए, ग्रेप वाइन के लिए, ठीक है। और ग्रेप वाइन में भी क्यों, क्योंकि ग्रेप वाइन में जो डाउनी मिल्ड्यू डिजीज होती है उसके लिए इन्होंने क्या किया था, एक्सीडेंटली बॉर्डेक्स मिक्सचर को डिस्कवर किया था। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट, ये भी आपका इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये मार्क कर लो जितनी भी चीजें मैं बता रही हूँ, ठीक है। तो 1885 में पीएम मेलार्ड ने एक्सीडेंटली बॉर्डेक्स मिक्सचर को डिस्कवर किया था, किस चीज को कंट्रोल करने के लिए, downy mildew of grape vine. Okay, then AB Frank ने बताया था माइकोराइजल एसोसिएशन प्लांट रूट के अंदर 1885 में, सेम ईयर में बताया था इन्होंने, ठीक है, माइकोराइजल एसोसिएशन। और माइकोराइजल एसोसिएशन और कहाँ होता है, तो ये सिम्बायोसिस में भी होता है। ओके, तो ये चीज हमें समझ में आ गई। चलो अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। 1899, अब देखो 1899 में क्या हुआ था बेटा, तो WA Orton जो है इन्होंने वाटरमेलन, काउपी एंड कॉटन, इन तीनों में इन्होंने क्या किया था, विल्ट रेजिस्टेंट वेराइटी निकाली थी, ठीक है। विल्ट रेजिस्टेंट वेराइटी किसके अगेंस्ट, फ्यूजेरियम विल्ट, ठीक है। फ्यूजेरियम क्या करता है, विल्ट कॉज करता है ना, तो उसके अगेंस्ट इन्होंने विल्ट रेजिस्टेंट वेराइटी निकाली थी, इसलिए इनको क्या बोला जाता है, इनको पायनियर वर्कर भी कंसीडर करा गया। पायनियर वर्कर मीन्स सबसे पहले, ठीक है, जो सबसे पहला होता है उसको बोलते हैं पायनियर वर्कर, ठीक है। तो W.A. Orton को क्या बोला जाता है? पायनियर वर्कर बोला जाता है। क्यों बोला जाता है? क्योंकि इन्होंने डिजीज रेजिस्टेंट वेराइटी बनाई है। किस किस में? काउपी में, कॉटन में एंड वाटरमेलन में। ओके, then हम नेक्स्ट पढ़ते हैं A.F. Blakeslee. A.F. Blakeslee ने 1904 में इन्होंने हेट्रोथैलिज्म बताया था राइजोपस में। ओके, ठीक है। हाँ बेटा, आप लोगों को टेलीग्राम पे मिल जाएगा PDF, ठीक है। Then 1904 में आपका बिफेन आए थे और बिफेन ने क्या बताया था? देखो जैसे मेंडल ने बताया था ना कि जितने भी आपके कैरेक्टर्स होते हैं एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में जाते हैं, तो बिफेन ने बताया था बेटा कि जो रेजिस्टेंस होता है, ठीक है, जो डिजीज किसी भी पैथोजन के अगेंस्ट हमारी बॉडी में या फिर प्लांट की बॉडी में लड़ने की जो कैपेसिटी होती है, जो क्षमता होती है लड़ने की किसी भी डिजीज से, किसी भी पैथोजन से, वो रेजिस्टेंस जो है बेटा प्लांट की एक पैथोजन के अगेंस्ट एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में ट्रांसफर होती है। ये किसने बताया था? ये बताया था RH Biffen ने, ओके, 1904 में। ओके, ये चीज याद रखना आप लोग। इसके बाद H बर्गेट, ठीक है, H बर्गेफ ने 1912 में बेटा इन्होंने हेट्रोकैरियोसिस के बारे में बताया था। अब देखो हेट्रोकैरियोसिस क्या होता है? कैरियोसिस मैं आप लोग को बता भी चुकी हूँ। कैरियन का मतलब क्या होता है? न्यूक्लियस, ठीक है, कैरियन का मतलब होता है बेटा न्यूक्लियस। तो हेट्रोकैरियोसिस का क्या मतलब है? हेट्रो मीन्स, होमो मीन्स क्या होता है? सिमिलर। तो हेट्रो मीन्स क्या हो गया? डिसिमिलर, जो एक जैसे नहीं होते, जो अलग अलग होते हैं, ठीक है। तो इन्होंने बताया था बेटा कि जो फंगस की सेल्स होती हैं उसमें आपके डिसिमिलर न्यूक्लियाई, ऐसे न्यूक्लियाई जो दोनों अलग अलग हैं, दोनों अलग अलग न्यूक्लियाई का फ्यूजन होता है, दो अलग अलग न्यूक्लियाई जो हैं वो एक दूसरे से मिलते हैं, ठीक है, एक दूसरे को ज्वाइन करते हैं, ठीक है। तो ये किसने बताया था? एच बर्गेफ ने बताया था, ठीक है। और इस कॉन्सेप्ट को क्या बोला जाता है? हेट्रोकैरियोसिस। हेट्रो मतलब अलग अलग एंड कैरियोसिस, कैरियन मतलब हो गया आपका न्यूक्लियस, ठीक है। तो अलग अलग न्यूक्लियस एक दूसरे से जुड़ते हैं, ठीक है। उसके बाद 1917 में EC Stockman, इन्होंने क्या बताया था? तो इन्होंने वीट की जो स्टेम रस है उसकी फिजियोलॉजिक फॉर्म को बताया था, ठीक है। इसके बाद आते हैं आपके 1918 में ईजे बटलर। अब देखो ईजे बटलर तो हमारे हर जगह है, ठीक है। ईजे बटलर आपके फादर ऑफ इंडियन माइकोलॉजी भी हैं, ठीक है। और आपके वैसे वर्ल्ड में कौन है? मिचर है ना, ठीक है। तो इंडियन माइकोलॉजी के फादर ईजे बटलर को भी बोला जाता है, ठीक है, फादर ऑफ माइकोलॉजी, ठीक है, ईजे बटलर ही हैं। और ईजे बटलर ने, ये तो मैं आपको बता भी चुकी हूँ, फंजाई एंड प्लांट डिजीज के बारे में इन्होंने बुक पब्लिश करी थी। ठीक है, तो इतना सबको क्लियर है, इतना I hope कि आप लोगों को सबको समझ में आ गया होगा। ठीक है बेटा, तो बेटा आप लोगों को ये एग्रीकल्चर वाला जो महापैक है, जितने भी बच्चे बेटा आप लोग प्रिपरेशन कर रहे हो, I think ये महापैक आप लोगों के लिए सबके लिए बहुत अच्छा होने वाला है। ठीक है, तो आप लोग ये कोड यूज़ करके इसको परचेज कर सकते हो जिन भी बच्चों को प्रिपरेशन करनी है। ठीक है, और मैंने आप लोग को जो असाइनमेंट दिया है आज, ठीक है, फादर ऑफ वायरोलॉजी, वो आप लोग कल मुझे आंसर, उसका आंसर मुझे चाहिए और सारे बच्चे कमेंट करोगे। ओके बेटा, ठीक है। So thank you for watching, bye bye.